Good morning everyone. I welcome you all to the first online science class of the year 2022. हम क्लास में जो चैप्टर स्टार्ट किए हुए थे उसी को कंटिन्यू करेंगे और जितना आराम से हो सके उतना आराम से पढ़ेंगे और कोई सा भी टेंशन नहीं लेना है। कुछ कुछ चीज़ें हैं जो हर एक लेक्चर के बाद में तुम्हें करनी है। उनमें से सबसे पहली चीज़ ये कि जो भी ऑनलाइन पढ़ाया जाएगा वो सारा कुछ बुक से पढ़ाया जाएगा, तो ध्यान से सुनना है। जो वर्ड्स उसमें टफ लग रहे हैं उन वर्ड्स को कॉपी में नोट डाउन करना है और उनकी मीनिंग लिखनी है। सेकंड थिंग, जो भी आपको पढ़ाया जाएगा क्लास में वो सारी चीज़ों को हिंदी में लिख के प्रैक्टिस करने की कोशिश करनी है। और दूसरा, अगर हिंदी में लिखने का प्रैक्टिस सही हो जाता है उसके बाद में आपको वही सारी चीज़ें इंग्लिश में लिखने की कोशिश करनी है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं तुम्हें बोल रहा हूँ कि आम मीठा होता है, अगर मैंने क्लास में ये पढ़ाया कि आम मीठा होता है, तो घर पे क्या करना है, घर पे आके अगर तुमने प्रैक्टिस कर ली है कि आम मीठा है, मीठा होता है, लिखना आ गया हो, तो उसके बाद से हमें ये ट्राई करना है कि उसको इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट कर सकते हैं, उसको इंग्लिश में लिख कैसे सकते हैं। जैसे मैंगो इज़ स्वीट या मैंगो इज़ जनरली स्वीट, मतलब अधिकतर केसेस में आम मीठा होता है, ठीक है। तो ये दो टास्क्स रहेंगे आपके, और अगर मैं बोलूँ या ना बोलूँ फिर भी तुम्हारे होम असाइनमेंट में ये दो चीज़ें रहेंगी। और एक आखिरी बात वो ये कि जिस दिन चैप्टर ख़त्म होता है उसके उसी के उसी दिन उसके बाद में जो एक्सरसाइज दिया हुआ है उस एक्सरसाइज में जितने भी तरह के क्वेश्चंस दिए हुए हैं सारे के सारे क्वेश्चंस आपके सॉल्व होने चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं। आपको याद होगा कि हमने लास्ट लेक्चर में जब हम क्लास में पढ़ रहे थे तो हमने weather कंडीशंस के बारे में पढ़ा था कि कभी अगर सनी डे है तो कभी बहुत ज़्यादा विंडी है, विंडी में अगर बहुत ज़्यादा गर्म हवा है तो उसको लू बोल सकते हैं, और अगर बहुत ही ज़्यादा ठंडी हवा है तो उसको हम ब्लिज़ार्ड बोल सकते हैं, जिसमें बर्फ़ वगैरह भी साथ में गिर रहा है। अब उसके बाद हमने क्लाउडी डे भी पढ़ लिया था कि ऐसा दिन जिसमें जो सूरज वो छुपा हुआ है, सूरज छुपा हुआ है और दिन बहुत ज़्यादा डल है, जैसे आज के टाइम में हो रहा है। अभी आज कल इधर कुछ दिनों से धूप ढंग से नहीं निकल पा रही। धूप नहीं निकलने के पीछे रीज़न क्या है कि क्लाउड्स घेर लेते हैं और सूरज की किरणें हमारे अर्थ तक नहीं पहुंच पाती, सनलाइट हमारे अर्थ तक नहीं पहुंच पा रही है।
तो वापस से क्लाउडी डे को ही पढ़ लेते हैं। बाकी I hope कि तुम्हें ये सारी चीज़ें याद होंगी जो हमने क्लास में पढ़ा था। अगर नहीं याद है तो उनको वापस से आज घर पे बैठ के बाकी सारी चीज़ें वापस से रिवाइज़ करनी है, क्योंकि बहुत टाइम है तुम्हारे पास में। तो एक दिन में अगर एक घंटा भी देते हो एक सब्जेक्ट को तो वो मोर देन सफिशिएंट है बाकी सारी चीज़ों को रिवाइज़ करने के लिए। ठीक है? तो क्लाउड द क्लाउड्स के बारे में क्या पढ़ा था? Clouds play an important role in earth's weather. कैसे? क्लाउड्स जो होते हैं वो weather में, weather के अंदर चेंजेस लाने के लिए इम्पोर्टेंट रोल प्ले कैसे करते हैं? क्लाउड्स आएंगे तो धूप चला जाएगा, धूप चला जाएगा, ठंड का मौसम रहेगा तो ठंड ज़्यादा पड़ने लगी। अगर बारिश का मौसम है तो वो क्लाउड्स आएंगे, क्लाउड्स के साथ में कई बार सर्द हवाएं भी आती हैं, ठंडी हवाएं भी आती हैं, या फिर कई बार हो सकता है क्लाउड्स आने के साथ में बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ जाती है, पसीना वगैरह बहुत ज़्यादा आने लगता है। तो इस तरीके से क्लाउड्स weather कंडीशंस को चेंज कर सकते हैं। When the sun is hidden behind the dark clouds, the dull day is called cloudy day. तो ऐसा दिन जिस दिन सूरज छुप गया हो बादलों के पीछे, वो भी कैसे बादल के पीछे छुपा हुआ, डार्क क्लाउड्स जो बिल्कुल काले काले बादल होते हैं, वाइट वाले बादल के पीछे अगर छुपेंगे तो वो छुपेगा सूरज, तो कुछ देर में वो वापस से उग आएगा। लेकिन अगर डार्क क्लाउड्स के पीछे छुपा हुआ है तो वो सामने नहीं आ पाता है। कई कई बार तो ऐसा होता है पूरा दिन दिन भर बीत जाता है, सूरज दिखाई नहीं देता। कई बार ऐसा भी होता है हफ्ते हफ्ते भर भी बीत जा सकते हैं और सूरज नहीं दिखाई देता, क्योंकि वो जो क्लाउडी weather था वो क्लाउड्स इतने ज़्यादा थे और इतना ज़्यादा दूर तक के एरिया में फैले हुए थे कि बादल इधर उधर उड़ भी रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ बादल ही दिख रहे हैं, क्योंकि इतने ज़्यादा बादल हैं। फिर कह रहा है कि cloudy days are cooler than sunny days. This is because the clouds in the sky block the rays of the sun. तो सनी डेज जब होते हैं उस दिन क्या होती है कि सनलाइट जो होती है वो अर्थ पे पहुंचती है। अर्थ पे पहुंचेगी, सनलाइट जो है अपने साथ में एनर्जी रखता है, उसके उसमें उसके अंदर थोड़ी सी गर्मी होती है और वो गर्मी अर्थ एब्जॉर्ब करता है, अर्थ तक पहुंचता है, तो वही उसी की वजह से हमें गर्मी महसूस होती है। या ऐसा बोल सकते हो कि अर्थ के एटमॉस्फेयर में भी वो एनर्जी या वो हीट एब्जॉर्ब होता है, उसकी वजह से हमें गर्मी महसूस होता है। लेकिन जिस दिन सूरज या सनलाइट अर्थ तक पहुंच ही ना पाए, बादल ही उसको रोक ले, तो क्या वो हमारे एटमॉस्फेयर को या हमारे आसपास के सराउंडिंग्स को हल्का सा भी गर्म कर पाएगा? या अगर मान लो करता भी तो बहुत ही ज़्यादा कम, जो कि अगर सन लाइट आया होता तो उसके कंपैरिजन में रिलेटिवली टेम्परेचर बहुत कम होगा। ठीक है, Cloudy nights are warmer than the clear nights. तो ये दो चीज़ें हैं, ये दो पॉइंट्स याद रखने वाली बातें हैं कि अगर सनी डे है तो उस दिन दिन गर्म होगा, लेकिन वहीं अगर क्लाउडी डे है तो दिन दिन ठंडा होगा। लेकिन वहीं पे अगर क्लियर नाइट है जहाँ पे आसमान में बिल्कुल भी बादल नहीं है, उस दिन रात ठंडी होगी, और जिस दिन बादल होंगे उस दिन रात रिलेटिवली वार्मर होगी। तो बिल्कुल उल्टा है। तो ये चीज़ें, ये चार चीज़ें तो याद रखनी है कि अगर दिन में सूरज निकल रहा है तो दिन गर्म होने वाला है, दिन में अगर बादल हो रहे हैं तो दिन जो है रिलेटिवली थोड़ा सा कम गर्म होगा, रिलेटिवली कोल्डर होगा। यही अगर रात की बात करें तो रात में अगर रात क्लीन है, रात क्लियर है, रात में अगर बादल वादल नहीं है तो हम बोल सकते हैं कि रात बहुत ज़्यादा रिलेटिवली ठंडा होने वाली है या काफ़ी ठंडा होने वाली है। लेकिन अगर रात में के टाइम पे बादल हैं तो बादल की वजह से रात थोड़ी सी क्लियर स्काई में अगर रात रहा होता उसके कंपैरिजन में ज़्यादा गर्म होता है। ठीक है, अब जो अगला टॉपिक है सबको पता भी है और बहुत लोगों का ये फेवरेट मौसम भी होगा, द रेन. कह रहा है clouds bring us rain, everybody welcomes the first showers of rains after hot summer. तो क्या होता है कि जब समर स्टार्ट होता है तो समर धीरे धीरे और ज़्यादा गर्मी ले लाने लगता है, ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ने लगता है, तो इतना ज़्यादा हॉट समर होने लगता है। आपको याद होगा बारिश के पहले लू वगैरह भी खूब ज़्यादा चलता है, तो लू से इतना ज़्यादा परेशान होते हैं कि हर कोई थोड़ा सा ये चाहता है कि थोड़ी सी बारिश हो जाती ना तो मौसम थोड़ा सा ठंडा हो जाता है, जो लू वगैरह है वो ख़त्म हो जाता है। लू के बारे में सबको पता है, लू क्या है कि बहुत ज़्यादा तेज़ अगर गर्म हवाएँ बहुत ज़्यादा तेज़ चल रही हों उसी को लू बोलते हैं, हमने पहले पढ़ा भी हुआ था। तो कह रहा है कि <clears throat> क्लाउड्स को ही आगे कंटिन्यू किया हुआ, क्लाउड्स ब्रिंग अस रेन। सबको पता है ये बात, water साइकिल हमने पढ़ा हुआ था, water साइकिल में हमने देखा था कि जो water होता है जहाँ पे भी अर्थ पे जहाँ पे भी water है वो इवेपोरेट कर जाता है, इवेपोरेट करके छोटे छोटे पार्टिकल्स में वो कन्वर्ट हो जाता है, स्टीम के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है और वो इतना ज़्यादा हल्का हो जाता है कि वो ऊपर चला जाता है। इस तरह के बहुत सारे बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स एक दूसरे के साथ में मिलते हैं और वही मिल के क्लाउड बनाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि क्लाउड में पानी होता है ढेर सारा, जो कि वेपर के फॉर्म में हो सकता है, लेकिन उसके साथ में भी कई सारी और चीज़ें, कई सारी और गैसेस भी पाई जा सकती हैं उसमें। तो उसके बारे में तो अभी हम नहीं पढ़ेंगे, बस इतना पता होना चाहिए तुम्हें कि जो क्लाउड्स होते हैं उन्हीं की वजह से रेन आता है। Everybody welcomes the first shower of rains after hot summer. Hot summer के बाद जैसे ही पहला शावर ऑफ रेन होता है तो हर कोई वेलकम करता है, हर किसी को थोड़ा सा रिलीफ मिल जाता है, हर कोई इसी का इंतज़ार कर रहा होता है।
फिर कह रहा है summer rains bring relief and comfort from the scorching heat. तो हीट इतनी ज़्यादा हो जाती है, ज़मीन इतना ज़्यादा तपने लगता है कि हर कोई बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। हर हर कोई रेन के लिए परेशान हो जाता है कि हल्की सी बारिश हो जाए तो मौसम थोड़ा सा ठीक हो, मॉडरेट हो। और उसके बाद जैसे ही पहली बारिश होती है उसके बाद में हल्की हल्की सौंधी सौंधी खुश खुशबू आती रहती है मिट्टी की, वो सबको अच्छा लगता है। ऊपर से जो मौसम का टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन होता है वो भी सबको बहुत ज़्यादा रिलीफ लेके आता है और साथ में कंफर्ट भी लेके आता है। फिर आगे कह रहा है we use umbrella and rain coat during the rainy season. Rainy season में हम किस तरह के कपड़े पहनते हैं? हम रेन कोट या तो पहनेंगे या फिर अगर हमारे पास रेन कोट नहीं है तो सबके घर में छाता तो होता ही है, अम्ब्रेला तो होता ही है, ठीक है। तो इस तरीके से अगर बाहर निकलना होता है तो बारिश से भीगे नहीं, उसको इंश्योर करने के लिए लोग अम्ब्रेला या फिर रेन कोट का इस्तेमाल करते हैं। फिर कह रहा है farmers welcome the rain because it is good for their crops. तो जैसे ही गर्मी ख़त्म होती है, बारिश का मौसम आता है, उस समय लोग, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो धान की बुआई करते हैं। धान की बुआई करते हैं तो अब उनके पास दो दो रास्ते हैं। या तो उसमें उनको खुद पानी चलाना होगा, खुद पानी चलाएंगे तो पैसे बहुत ज़्यादा खर्च होंगे, तो वो इंतज़ार करते हैं कि बारिश हो जाती है तो पानी भी नहीं चलाना पड़ता, हमारे पैसे बच जाते हैं और फसल के पीछे जो पैसा खर्च हो रहा है वो थोड़ा सा कम हो जाता, ताकि हमारा प्रॉफिट ज़्यादा होता, ठीक है। फिर आगे कह रहा है the atmosphere becomes humid. जो एटमॉस्फेयर है उसमें नमी आ जाती है, आर्द्रता आ जाती है। नमी कैसे आ जाती है, कैसे पता? कि अगर तुम, मैंने तुम्हें क्लास में भी पहले बताया हुआ है कि अगर गर्मी का मौसम है, अप्रैल मई का मौसम है, उस समय गर्मी तो खूब लगती है लेकिन पसीना नहीं होता है। लेकिन जो बारिश का मौसम होता है उसमें पसीना खूब होता है। तो अगर पसीना हो रहा है इसका मतलब मौसम में नमी है। इस तरह से समझ सकते हो कि ह्यूमिडिटी इसी को बोलते हैं। जितना ज़्यादा तुम्हें पसीना हो रहा है इसका मतलब उतना ही ज़्यादा नमी है, जितना ज़्यादा चिपचिपाहट हो रहा है तुम्हारे स्किन से उतना ही समझ लो कि मौसम में ह्यूमिडिटी ज़्यादा है। फिर कह रहा है रेन्स चेंज the weather. जो रेन्स होते हैं वो weather को चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा भी हमने पढ़ा हुआ है कि जो सनलाइट है वो weather को चेंज कर सकती है, जो विंड है वो weather को चेंज कर सकती है, जो क्लाउड्स हैं वो weather को चेंज कर सकते हैं। तो ऐसे weather को चेंज करने वाले कई सारे तरह के फैक्टर्स हो सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं। बस ये है कि जितना आज पढ़ा है ये सारा कुछ कॉपी में नोटेड डाउन होना चाहिए। और मैंने चूँकि हिंदी में समझाया तो कम से कम हिंदी में स्टोरी लिखना तुम्हें आना चाहिए। जैसे सबसे पहले मैंने कुछ पढ़ाया था, सबसे पहले मैंने कुछ बताया था, उसके बाद कुछ बताया, उसके बाद कुछ और बताया। अगर जो बात पहले बताई थी उसको आखिरी में तुमने लिख दिया, या जो बात आखिरी में लिख लिख, लिखनी थी या बताई थी मैंने उसको पहले लिख दिया तो गड़बड़ हो जाएगा। तो क्या करना है, सीक्वेंस में लिखना है। जो चीज़ मैंने पहले बताई थी उसको पहले लिखना है, जो चीज़ बाद में बताई थी वो बाद में लिखना है। जैसे सीधी सी बात है कि अगर हम रेन के बारे में बात करें तो सबसे पहले चालू ही करेंगे कि क्लाउड्स की वजह से ही बारिश आता है, तो हम सबसे पहला लाइन वही लिख सकते हैं, ठीक है। तो मुझे लगता है कि तुम्हें ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि तुम्हें टास्क क्या करना है। वापस से बता रहा हूँ कि टास्क ये करना है कि आज जो मैंने पढ़ाया क्लाउड्स तो तुम्हें पहले ही पढ़ाया था, अगर तुमने पहले क्लाउड्स का नहीं लिखा हुआ है तो क्लाउड्स का भी लिख लो। जो चीज़ मैंने ये हिंदी में बताई, जिस जिस सीक्वेंस में बताया उस सीक्वेंस में लिखो, अपने, अपनी मर्ज़ी से लिखो। ये कहानी मुझे लगता है कि अगर एक बार में तुम्हें याद ना आया हो, याद ना हुआ हो तो वापस से इसको पढ़ो, वापस से सुनो और, और उसके बाद में जो है आपको लिखना है, ठीक है। वापस से सुन के वापस से समझना है और उसको अपने नोटबुक में लिखना है। हिंदी में सही, हिंदी में लिखो, लेकिन लिखो ज़रूर। और उसके बाद में जब हिंदी में तुम लिख, लिख लेते हो, कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद में उसी चीज़ को जो तुमने हिंदी में लिखा था उसको इंग्लिश में लिखने की कोशिश करोगे और बार बार कॉपी चेक करवाओगे, ताकि जो भी गड़बड़ियाँ तुमसे हो रही हैं, जो भी ग्रामेटिकल मिस्टेक हो रही हैं या फिर सेंटेंस बनाने में प्रॉब्लम आ रही है, उसको धीरे धीरे प्रैक्टिस हम करेंगे ना तो वो कुछ दिनों में ठीक होने लगेगा और तब हम जाके प्रॉपर इंग्लिश में सेंटेंसेस फॉर्म करने लगेंगे, ठीक है। तो ऑन that note यहीं पे ख़त्म करते हैं, बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। Thank you.